अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सा double ka meetha यानी कि शाही टुकड़े की रेसिपी शेयर करेंगे, जो कि काफ़ी मज़ेदार होता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड को फ्राई करेंगे। यहाँ पर हमने आठ ब्रेड के पीसेस लिए जिसे हमने चार टुकड़ों में कट कर लिया हुआ है और ब्रेड को हमें फ्राई करना है तब तक जब तक कि ब्रेड जो हमारी दोनों साइड से गोल्डन सी फ्राई नहीं हो जाती। ब्रेड को फ्राई करने के लिए यहाँ पर हमने देसी घी का इस्तेमाल किया है। आप इसे डालडा या फिर रिफाइंड ऑयल में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं आसानी से। और अगर आप चाहें इसे शैलो फ्राई करना तो फिर आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि शाही टुकड़ों का जो असल टेस्ट होता है वो डीप फ्राई करके ब्रेड में ही आता है, इसलिए हम इसको डीप फ्राई करके ही बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी जो ब्रेड है दोनों साइड से गोल्डन सी फ्राई हो चुकी है, इन्हें निकाल लेते हैं और दूसरे बैच में जो हमारी बची हुई ब्रेड्स हैं उन्हें भी हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो सारी ब्रेड्स फ्राई करके हम इसे फटाफट तैयार कर लेते हैं। उसके बाद हम इसके लिए मिल्क तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी जो ब्रेड है दोनों साइड से गोल्डन सी हो चुकी हैं। सारी ब्रेड्स हमने फ्राई करके निकाल ली हैं। इसी तरह की आपको भी फ्राई करनी है दोनों साइड से गोल्डन सी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमें तैयार करना है मिल्क। तो ये हमारे पास आधा लीटर दूध है, इसमें डाल देंगे एक pinch saffron yellow food colour, थोड़ी सी इलायची का पाउडर, साथ में हमने एक कप शक्कर डाली हुई है। अब हमें दूध को पकाना है तब तक जब तक कि दूध हमारा थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाता और ये शक्कर पूरी तरह से इसमें मेल्ट नहीं हो जाती। तो फ्लेम को हाई कर लेना है कुछ इस तरह से। देखिए हमारा मिल्क तैयार हो चुका है, थोड़ा सा गाढ़ा हो गया, ये रेडी हो गया है। नेक्स्ट स्टेप में हम सिरप तैयार करेंगे। तो हमने आधा लीटर ही पानी लिया था और साथ में इसमें डाल दिया एक कप शक्कर, थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर एक पिंच के करीब लिया हुआ है। साथ में खुशबू के लिए इसमें केवड़ा वाटर डालेंगे, दो चम्मच के करीब हमने भर के केवड़ा वाटर लिया है। इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है शाही टुकड़े में। बस अब हमें यहाँ पर सिरप को पका लेना है इतना कि शुगर अच्छे से मेल्ट हो जाए और यहाँ पर जो हमारा सिरप है थोड़ा सा चिपचिपा सा हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारा सिरप बन के तैयार है। अब जो हमने ब्रेड को फ्राई करके रखा है वो सारी ब्रेड इसमें डाल देंगे। आप ये काम किसी बड़े वेसल में भी कर सकते हैं जिससे कि ब्रेड एक के ऊपर एक ना रहे, क्योंकि अगर एक के ऊपर एक रहती है तो फिर इसका टूटने का डर रहता है। फैला कर डालेंगे इस तरह से। और अब हमने जो मिल्क तैयार करके रखा हुआ था पहले से, ज़ाफ़रानी सैफ़रॉन मिल्क, वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। और सिरप और दूध को डालने के बाद यहाँ पर हमको कर लेना है फ्लेम को हाई, और हाई फ्लेम पर यहाँ पर ब्रेड के साथ इसको पकाना है जब तक कि हमें पूरा ये मिल्क और सिरप नहीं इसके अंदर सुखाना है। इतना सुखाना है कि ये अच्छे से ब्रेड को एब्जॉर्ब कर ले और थोड़ा सा थिक हो जाए। तो फ्लेम को हाई कर लिया है, तीन से चार मिनट के अंदर ये अच्छे से ब्रेड को एब्जॉर्ब कर लेगा ये सिरप और दूध। तीन से चार मिनट हो गए इसे पकते हुए। अब यहाँ पर हमने फ्लेम को मीडियम कर लिया है और यहाँ पर इसके ऊपर ये खोया डाल देंगे। ये हमारा होममेड खोया है, फ्रेश खोया। और साथ में ही हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। यहाँ पर आप ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद से जैसे भी चाहें डाल सकते हैं। इसे बारीक काट के डालना चाहते हैं तो फिर आप बारीक काट के डालें। हमने यहाँ पर थोड़ा सा इन्हें मोटा ही रहने दिया है, तो हमने काजू और बादाम इसमें डाल दिए हुए हैं और फ्लेम को हमने लो कर लेना है। यहाँ पर देखिए हमें सारा जो सिरप है इसे नहीं पकाना है, बस इस स्टेज पे जब हमें लगे कि थोड़ा सा सिरप रह गया तो हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है।
तो ये हमारा शाही tukda तैयार है, लेकिन अभी हम इसे बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। इसे ठंडा होने के लिए, सेट होने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। अपनी पसंद से इसे जैसे चाहें डेकोरेट कर सकते हैं। आधे घंटे हो गए इसे रखे हुए। यहाँ पर हमारा शाही tukda सेट हो चुका है अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बहुत ही मज़ेदार शाही tukda तैयार है। आप इसी तरह से इसको ट्राई कीजिएगा। ये दिखने में जितना अच्छा है, खाने में और भी ज़्यादा अच्छा है। तो आप इसे अपने घर में ट्राई कीजिए और बताइए कमेंट्स बॉक्स में कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको मेरी शाही टुकड़े की रेसिपी अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.